चीन के साथ जारी विवाद के बीच पीएम मोदी ने बुलाई सरदलीय बैठक बैठक में कई राज़ीतिक दलों के लेता हुए शामिद संसल सत्र के आने वाले दिनों के लिए प्लान को लेकर वोई चर्चा लोगसभा में रक्षाबंतरी के बयान के बाद से विपक्ष हुआ हमलावर काईस मसले पर चर्चा होने चाहिए साथी मोदी सरकार पर चीन के बैंक से पैसा लेने का भी लगाया रो किसानों के लिए लाए गए विलों को लेकर राजनीती गर्ब बीजे पिदक्ष जेपी नडड़ा ने कॉंग्रेस पर साधा ने शाना कहा कॉंग्रेस पहले समर्थर में थी अब राजनीती कर रही है लगदाग में चीन के साथ जारी विवात के बीच मोदी सरकार ने सरदलिये बैठक बुलाई इसमें कई राजनीती दलों ने हिस्सा लिया साथे इसमें आने वाले दिनों में संसर सत्र में क्या प्लान होगा इस पर भी बातचीत की भारत चीन के बीच लगातार बिगडते हालात के बीच मोधी सरकार ने देश में एक राय बनाने के लिए सरदलिय बैठक बुराई इस सरदलिय बैठक में पीएम मोधी रक्षा मंत्री राजना अत्सिंग समयत कई पार्टियों के बड़े निताओं ने भाग लिया बैठक में विपक्षी दलों के नेताओं ने गिर्ती हुई जीडिपी का मुद्ध उठाया तो वहीं सरकार ने विपक्षी दलों से पार्लियमेंट में सभी बिलों को पास करने में मदद की अपील की दरसल 18 दिलों तक चलने वाले इस मौनसून सत्र में मोधी सरकार द्वारा पिछले 6 महीनों के दौरान पारित किये गए कई अध्यादेशों और विधियकों को संसत के पटल पर लखा जा सकता है इनमें कुल 11 अध्यादेश और 18 बिल शाबिल हो सकते हैं इसमें देश की आर्थिक विवस्था को सुधार दे के लिए की गई घोश्णाओं के साथ फिशी, श्रम कानून और द्योग के अलावा आत्मिर भर भारत आदी के तहट जारी आर्थिक पैकेट से संबंद अध्यादेश और कुछ एहन बे शामिल होने का नुमान है अधे बहार चिन के विवाद पर कॉंग्रेस निक पर फिरसे मोधी सरकार को घेरा, कॉंग्रेस ने कहा कि गिरह मंत्रे ने कुछ कहा और राजनात सिंग घुस्पैट की बात कर रही है साथ ही कॉंग्रेस ने ये भी आरूप लगाया कि सरकार ने चीन के बैंक से लोन दे लोग सभा में रक्षामंत्री की ओर से मंगलवार को एलेसी पर तनाव को लेकर दिये बयान के बाद विपक्षिदल और ज्यादा हमलावर हो गया है वहीं एक बार फिर कॉंग्रेस ने मोधी सरकार पर तनीखा हमला किया है कॉंग्रेस प्रवक्ता पॉन खिडा ने सरकार की ओर से दिये गए दो अलगालग बयानों का जिक्र किया और कहा कि लद्दाक की सीमा पर भारत और चीन के बीच तनाव बना हुआ है चीन हमारी सीमाओ में गुस्पेट का तहा है एक प्रधान मंत्री ने देश के साथ जूट बोला ये वही तारीक है 19 जून ना केवल चीन को 19 जून को प्रधान मंत्री ने क्लीन चिट दी बलकि 19 जून को चीन स्थित, बीजिंग स्थित, एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इंवेश्मेंट बैंक से पैसे भी लिए ये इस सरकार का ढोंग आपके सामने है कि किस तरह से आप एक तरफ तो कहते हैं कि हम आर्थिक रूप से भी चीन से रिष्टे समाप्त करना चाते हैं ट्रेडर एसोसियेशन को कहते हैं कि भी चीन का सामान वॉयकॉट करो आम आदमी से सारी उम्मीदे हैं मोधी सरकार को और जब खुद पर आती है तो चीन के बैंक से पैसे लेते हैं वहीं कॉंग्रिस से मांग करते हुए कहा कि इस मसले पर चर्चा होनी जाहें साथी सरकार पर चीन के बैंक से पैसे लेने का आरूम थिलबाया चौकाने वाली जो बात दूसरी आई वो आज मोएस होम श्री नित्यानंद राय ने जो उत्तर दिया है घुसपैट को लेकर पाकिस्तान और चीन द्वारा घुसपैट को लेकर उसमें एक लाइन का उत्तर है चीन को लेकर कि पिछले छे महिने में चीन की तरफ से भारत में कोई घुसपैट नहीं हुई है इससे ज़ादा चौकाने वाली बात मैंने और आप मेंसे किसी ने भी नहीं सुनी होगी पहले तो प्रधान मंत्री आकर जूट बोलते हैं फिर रक्षा मंत्राले की वेबसाइट जो की सच निकाल देती है अगस्त की साथ तारिक को उसको हटा दिया जाता है उस वेबसाइट में सपश्ट तौर पे लिखा था कि कहां कहां किन किन पॉइंट्स पर चीन ने घुसपैट की है कोई दबाव आया वेबसाइट से वो उड़ा दिया गया दबाव प्रधान मंत्री का आया होगा हम ये मानते हैं प्रधान मंत्री पर किसका दबाव है हम ये जानना चाहते हैं दरसल चीन के साथ पिछले कई वहीनों से तनाता नहीं बरकरा, कई स्तरों की बातचीत के बाव जीत, चीन अपनी नापाग खरकत उसे बाज नहीं आ रहा कोधी सरकार की तरफ से किसानों के नहीं लाए गए तीन बिलो का कई राज़नेतिक दल और किसान लगातार विरोद कर रहा है इस पर जेपी नडड़ा ने कॉंग्रिस को घेरा और कहा कि कभी चुनावों के वक्त कॉंग्रिस ने इनी बिलों का इनी वायदों का अपने घोशना पत्र में जिक्र किया थे किसानों से जुड़े तीन एहम बिल फिलहाल संसत में पेश कर दिये हैं सरकारी ने पास कराने की तयारी में हैं तो दूसरी तरफ किसान इन बिलों का विरोध कर रहे हैं कॉंग्रिस समयत कुछ और दल भी इसके विरोध में हैं किसान पहले से ही तीनों बिलों का विरोध करते आ रहे हैं हर्याना में भी जब सेक्रों की संख्या में किसान सड़कों पर उत्रे तो किसानों पर लाठियां बरसा दी। इन बिल को लेकर राजनीती भी जोरों पर है। एसी बीच इन विधेयकों पर जानकारी देते हुए बीजेपी अधक्ष जेपी नडडा ने बताया कि इन विधेयकों को क्रिशी शेत्र में निवेश बढ़ाने के लिए लाया गया है। साथ ही ये भी कहा गया कि पहले इन विधेयकों कोवा कॉंग्रेस की ओर से समर्थन किया जा रहा था। लेकिन अब इस पर राजनीती की जा रही है। कुल्चर प्रोडूस इंक्लूदिंग एक्सपोर्स, इंटरस्टेट, ट्रेड, फ्री फ्री फ्रॉम आल रिस्रिक्शन्स। उसी तरीके से पाराग्राफ एक्यारा में लिखते हैं एक्कीस में लिखती है। यह जो इन्होंने लिखा है उसको मोदी जी ने पूरे का पूरा इंप्लिमेंट किया है। और प्रधानमंत्री मोदी जी ने यह कहते हैं, आज देखिए इनका चेहरा, लोकसभा और राजसभा में यह अपोस कर रहे हैं। और किसानों को लुभाने के लिए अपने मेनिफेस्टों में उसको डालते हैं। और आज दुनिया को गुमरा करते हैं, जूट बोलते हैं। यह कॉंग्रेस की पॉलिटिक्स है। जेपी नड्डा ने यह भी कहा कि इसी तरह मूल्य आश्वासन और कुशी सेवाओं पर किसान समझोता बिल, कॉंट्रेक्ट, फार्मिंग पर आधारित है। यह इसलिए जरूरी है, क्योंकि सब लोग खुद खेती नहीं करते हैं। इसलिए इसमें लिखित एग्रिमेंट की विवस्था की गई है। उसका भी आदमी होगा और उसके साथ साथ सरकार का भी आदमी होगा और वो कंसिलिएशन करेंगे। उस कंसिलिएशन के बाद SDM इंटर्वीन करेगा। इसलिए किसी की भी जमीन जाने का सवाल नहीं होता। रोल मॉडल बनाये जाएगा। और उस मॉडल कॉंट्राक्ट में दाम की विवस्था एशोर्ड प्राइस, बोनस और बोनस के साथ साथ वेरियेबल्स इस पर भी कॉंट्राक्ट होगा। पेलमेंट भी उसी समय हो जाएगा जिस समय आपका आपका वो क्वालिटी एक्सेप्टेंस होता है। किसान को उसकी फसल की गुर्वत्ता के अनुसार मूले निधारन की स्वतंत्रता मिलेगी। लेकिन किसान इसमें अपना नुकसान देख रहे हैं। कि पर मंडी शुल्क लगेगा जो कि बहर शुल्क से शूट होगी। के कंकर खेडा थाना शेत्र में। अब्दुल्ला नाम का एक शक्स अमन बनकर नावालिक लड़की को प्रेमजाल में फजाता है। और फिर उसका अपरहन करता है। लब करने वाला अब्दुल्ला उर्फ अमन का खुलासा। उस वक्त हुआ जब इसने सितंबर में लड़की का अपरहन किया। और आज 13 दिन बाद जब लड़की बरामद होती है तो उसने ये भंडा फोर्ट किया। पदा चला है कि ये शक्स जो अधेड है वो नकली बाल लगाता था ताकि वो जवान दिख सके। अब्दुल्ला उर्फ अमन नकली बाल जेब में रखता था। बताए ये भी जा रहा है कि इसकी तीन बीवियां भी हैं। बेरहाल पुलिस ने इस पर अपरहन, बलाककार और पॉक्सो एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया है। कोरोन काल में सब कुछ बदल गया है, धार्मिक और सांस्कृतिक कारिक्रम भी से अचूते नहीं है। रामनीला से वंचित ना रह जाए, इसके लिए वारानसी में रामनीला को मुकोटों और पपेट के माध्यम से डिजीटल और सूशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर देश-विदेश में प्रदर्शित करने की तयारी है। नुकोटे अपना समवाद बोलेंगे, 30 सितंबर से 30 अक्टूबर तक रामनीला सोशल मीडिया में प्रसालित की जाएगे। पिछले 20 सालों से दिल्ली यमना पुल के नीचे भी एक दुनिया है। जी हाँ, जहां गरीब इनसान केवल 10 रुपे मात्र खर्च के फिल्म देख सकता है। छोटा सा सिनेमा घर है ये।